This is Professor M H और today we will discuss in this video calculation of cash price using annuity table. तो annuity Table को यूज़ करके कैश प्राइस कैसे निकाला जाता है वो हम लोग आज यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो हम लोग ने यहाँ पे ट्राई किया है कि कोई फॉर्मेट, एक स्पेसिफिक फॉर्मेट ना फॉलो करते हुए थोड़ा लॉजिक तरीके से जाएँगे तो हमें याद रखने में भी थोड़ी आसानी होगी। तो हम लोग ने इस वीडियो में ट्राई किया है कि आपको इजी वे में बता सके कि कैश प्राइस को जब annuity Table के हिसाब से कैलकुलेट किया जाता है तो कैसे किया जाता है। तो let's start with calculation of cash price with the help of annuity Table. अगर आप इसको फॉर्मूले के हिसाब से यूज़ करना चाहते हैं तो फॉर्मूला कुछ इसका इस तरीके से है कि जो भी आप एनुअल इंस्टॉलमेंट पे कर रहे हो वो ले, लेना है, मल्टीप्लाई करना है इस फ्रैक्शन से वन प्लस आर की power N minus one, divide करना है R into one plus R की पावर एन से। तो मुझे पता है लोगों को फॉर्मूला याद रखने में थोड़ी डिफिकल्टी होती है, लेकिन कभी-कभी फॉर्मूला यूज़ करना रहता है तो हमें ये याद रखना पड़ेगा। लेकिन विदाउट फॉर्मूला अगर हम लोग को याद रखना है तो कैसे याद रखना है, तो आपको इस तरीके से याद रखना है कि cash price is nothing but जो भी आपका डाउन पेमेंट होगा plus all present value of your instalment. ठीक है, तो down payment plus present value of all instalment, जो भी आपने स्टार्टिंग में पेमेंट किया वो लेने का, और जितने भी इंस्टॉलमेंट आप भरने वाले हो, जितने भी इंस्टॉलमेंट आप भरने वाले हो उसका क्या करना है, आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। प्रेजेंट वैल्यू का मतलब होता है कि फ्यूचर में जो पेमेंट करोगे उसका आज का भाव कितना है, उसका आज का रेट कितना है, वो हम लोग को निकालना है। तो डिस्काउंटिंग फैक्टर यूज करते हैं हम लोग, तो कैसे करेंगे देखते हैं। तो let's start with the question first कि mister B purchase equipment on hire purchase price of rupees ninety thousand. देखो यहाँ पे सीधा दिया है नाइन्टी थाउजेंड उसका हायर परचेज प्राइस है। Payable in three equal instalment, interest rate is five percent, calculate the cash price. यहाँ पे डीपी नहीं दिया है, तो नहीं दिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ इंस्टॉलमेंट का प्रेजेंट वैल्यू निकालो तो आपको कैश प्राइस मिल जाएगा। तो ये नाइन्टी थाउजेंड को कितने में डिवाइड किया है, थ्री इक्वल इंस्टॉलमेंट, मतलब कितने का आएगा, थर्टी थाउजेंड का आएगा। आई बात समझ में? तो thirty thousand one year, two year and three years. Interest rate five percent है। अब इसको देखो कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो मैं एक छोटा सा फॉर्मेट आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखना है ईयर। क्या लिखना है, ईयर लिखना है। कितने साल तक भरना है, तीन साल तक। तो यहाँ पे लिख दिया वन टू थ्री। ठीक है, फिर हम लोग को लिखना है कि इंस्टॉलमेंट आप कितना भरने वाले हो, तो इंस्टॉलमेंट आपको पता है कितना भरने वाले हो? थ्री इक्वल इंस्टॉलमेंट बोला है तो नाइन्टी थाउजेंड को जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो थर्टी थाउजेंड आएगा, तो थर्टी थाउजेंड तीनों, तीनों में आ जाएगा, तो थर्टी थाउजेंड। अब क्या करना है, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो इंटरेस्ट रेट दिया है फाइव परसेंट, इसी से हम लोग इसको डिस्काउंट करेंगे। तो यहाँ पे आपको लिखना है at the rate of five percent और इसका डिस्काउंटिंग फैक्टर निकालना है। तो डिस्काउंटिंग फैक्टर मतलब प्रेजेंट, uh, annuity factor निकालेंगे तो ये आएगा। अब आप बोलेंगे सर ये कैसे आया, तो इसका लॉजिक है इस तरीके से। आपको लेना है कैलकुलेटर पे वन डिवाइड बाय, ये हम लोग प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर निकाल रहे हैं, PV factor निकाल रहे हैं, तो one divide by one point zero five, zero five क्यों लिया, क्योंकि फाइव परसेंट है। अगर टेन परसेंट होता तो, तो वन पॉइंट वन ज़ीरो लेते, अगर बारह परसेंट होता तो वन पॉइंट वन टू लेते, अगर सेवन परसेंट होता तो वन पॉइंट ज़ीरो सेवन, अगर सिंगल डिजिट है तो ज़ीरो आगे लगाने का, तो one point zero seven, one point zero two, one point zero four, one point zero five, तो ये है। तो वन डिवाइड बाय one point zero five, क्योंकि यहाँ पे फाइव परसेंट इंटरेस्ट रेट है, इक्वल टू दबाने का, तो जो भी आएगा वो फर्स्ट ईयर का PV factor होगा। तो आप लोग करके देख सकते हो, one divide by one point zero five is equal to, तो तीन डिजिट तक लेने का तो ज़ीरो पॉइंट नाइन फिफ्टी टू आएगा। फिर कुछ नहीं करना कैलकुलेटर पे, कैलकुलेटर ऐसे ही रखने का, फिर इक्वल टू दबाने का, तो जैसे ही आप इक्वल टू दबाएँगे तो सेकेंड ईयर का आएगा तो ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो सेवन, फिर कुछ नहीं करने का, फिर इक्वल टू दबाने का तो थर्ड ईयर का आएगा, तो थर्ड ईयर का आएगा ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स फोर। ठीक है, तो ये वाली प्रैक्टिस याद रखना है। कोई भी अगर PV factor अपने को नहीं दिया है तो PV factor इस तरीके से निकालना है, ईएमआई से मल्टीप्लाई करना लिखना है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, थर्टी थाउजेंड इंटू this, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे इधर पे तो आएगा इतना अमाउंट, फिर thirty thousand multiply by this तो इतना आएगा, फिर thirty thousand multiply by this तो इतना आएगा। इसको टोटल कर लो एटी वन सिक्स नाइन्टी, तो इसका जो कैश प्राइस है वो eighty one thousand nine sixty है। फॉर्मूला यूज़ करोगे तो आपको पचास साठ रुपये का डिफरेंस आएगा, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उतना चल जाता है, अप्रॉक्सीमेशन में उसका डिफरेंस आ जाता है। आई बात समझ में? तो eighty one nine sixty is nothing but your cash price. तो ये है आपका annuity Table के यूज़ करके कैश प्राइस को निकालना। इसके पहले हम लोग ने जो दे-, देखा था वो था कैश प्राइस निकालना है तो हम लोग का फॉर्मेट यूज़ करना है, तो फॉर्मेट को मैंने थोड़ा सिंप्लीफाई किया था, आप लोग उसको देख सकते हो और समझ सकते हो। और ये वाला था ईएमआई वाला, सॉरी annuity Table वाला, तो उसमें आपको इस तरीके से याद रखना है। तो ये मैंने थोड़ा लॉजिकल तरीका बताया है, इसको करते हुए कोई सा भी क्वेश्चन आए तो आप लोग उसको फाइंड आउट कर सकते हो। ठीक है, आप इसको एक दो बार गो थ्रू करो, कुछ डाउट आएगा तो please comment and please like and subscribe for more videos. Thank you.